Hello everyone, welcome back to homework corner. आज हम करेंगे data handling का part-2। अगर Part-1 आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जब तक आप Part-1 नहीं देखेंगे part-2 आपको समझ में नहीं आएगा। ओके, तो प्रीवियस क्लास में यानी कि फर्स्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारे, अ, bar graph होते हैं, pie chart होते हैं, pictograph होते हैं, उनको हम रीड कैसे करते हैं, और मैंने पेज के ऊपर आपको bar graph जो है ड्रा करके दिखाया था। आज मेरे पास है ग्राफ पेपर। एग्जाम में आपको जो है ना ग्राफ पेपर भी दिया जा सकता है जिसपे आपको bar graph ड्रा करना होगा। दूसरी बात, pie chart को सिर्फ हमें रीड करना आना चाहिए। फोर्थ क्लास के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग pie chart आपको ड्रा करने के लिए नहीं दिया जाता, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the table given below shows the types and number of animals in Rahul farm house. देखिए जो राहुल का फार्म हाउस में वहां पे कौन से एनिमल है और उनकी संख्या कितनी है वो दिया हुआ है। देखिए गोट है 45, चिकन 80 है, काउ 15 है, डॉग 20 है एंड पिग 6 है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें bar graph ड्रॉ करना है। सॉरी, क्वेश्चन मैंने पूरा नहीं लिखा स्पेस के, अ, उससे, लेकिन यहाँ पे हमें करना है bar graph ड्रॉ, ठीक है। सो इस bar graph को मैं आपको, अ, ग्राफ पेपर पे ड्रॉ करके दिखाऊंगी, ठीक है। सो ये रहा हमारा bar graph और अब हम रेडी हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूं, ये जो एक बॉक्स बना हुआ है ना स्क्वायर, ये 1 सेंटीमीटर का है, ठीक है। 1 बाय 1 सेंटीमीटर का है, यानी कि यहां से यहां तक 1 सेंटीमीटर, ये 1 सेंटीमीटर का है, ठीक है। कितना 1 सेंटीमीटर। अगर हम अपने स्केल की बात करें तो देखिए ये यहां से यहां तक 1 सेंटीमीटर का आएगा, ठीक है। और यहां से यहां तक जो छोटी छोटी लाइनें हैं ना हमारी स्केल के बीच में, ध्यान से देखिए, ये है हमारी 10। तो यहां पर भी यहां से यहां तक जो है छोटी छोटी इस तरीके से 10 लाइनें हमारी जो है इसमें ड्रा है, ठीक है। सो सबसे पहले आप एक्स एक्सिस, ठीक है, एंड ये है हमारा वाई एक्सिस, आप ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है। यहां पर हमारा हमेशा होता है 0। अब हम देखेंगे यहां पे जो नंबर है, ऑलवेज नंबर जो है यहां पर आते हैं, ठीक है। हम नंबर को हमेशा जो है, अ, वाई एक्सिस पे लेते हैं और हमारी जो संख्या है वो 80 तक है, ठीक है। कितनी है, 80 तक है। तो आप 10 10 का डिफरेंस भी ले सकते हो, जैसे यहाँ पे हो गया हमारा 10, ठीक है, 20। यहाँ पे जो डिफरेंस हम रखेंगे वो सेम रखेंगे, 30, 40, 50, 60, सेवेंटी, एटी, नाइन्टी, हमारा एटी तक है, ठीक है। अब देखिए जीरो टू टेन के बीच में आपको एक लाइन पतली सी और नजर आ रही होगी, ये वाली दिख रही है। देखिए ये बन जाएंगे हमारे फाइव, ठीक है, one two three four five, ये फाइव होते हैं। मैंने जब आपको पेपर पे समझाया तब भी मैंने आपको बताया था, ये यहां से फाइव और फाइव फाइव टेन। अगर आपको यहां से ट्वेंटी लेते, यहां से यहां से ट्वेंटी, तो आपको यहां पे फोर्टी लेना पड़ता, क्योंकि इस यहां से जीरो से और टेन के बीच में, इस वाली लाइन के बीच में आप जितना गैप लोगे, यानी कि ट्वेंटी का टेन का, ऊपर सेम ऐसे ही चलता जाएगा, ठीक है। अब हम नीचे क्या करेंगे, हम वन वन इनको छोड़ देंगे बॉक्स को और एक के ऊपर हम bar graph ड्रॉ करेंगे यहां पर, ठीक है। ऐसे इसको छोड़ के यहां पे हम bar graph ड्रॉ करेंगे और नीचे हम सारे नेम लिख देंगे। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन है उसमें था हमारा गोट, ठीक है, क्या था गोट, गोट है 45 पे, तो 45 आपका कहां पे आएगा, ये देखिए 40 और 50 के बीच में आएगा, और ये, ठीक है, यहां आप इसको ऐसे ड्रॉ कर दीजिए। सो ये एक bar graph हो गया गोट, आप यहां पे लिख सकते हो ये गोट, और यहां पे आप इनकी संख्या लिख सकते हो 45, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है चिकन जो कि है 80। सो 80 हमारा कहां पे पड़ेगा, यहां पे। जब भी हम bar graph ड्रॉ करते हैं तो ये कंपलसरी नहीं है कि आप इधर बीच में लाइनें छोड़े, आप इनको मिक्स करके भी यहां से ऐसे 80 ड्रॉ कर सकते हैं, वो भी करेक्ट फॉर्म होती है। सो ये था हमारा चिकन। नेक्स्ट है हमारा काउ जो कि है 15, तो 15 हमारा कहां पे पड़ेगा, 10 और 20 के बीच में यहां पे, ठीक है। पहले आप पॉइंट लगा के बाद में भी ड्रॉ कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। 15 काउ। उसके बाद था हमारा डॉग जो कि 20 थे, और लास्ट में थे हमारे पिग जो कि 6 थे। तो आपको 6 कहां पे मिलेगा, 0 और 10 के बीच में। तो देखिए मैंने बोला था ये हाफ 5 है, तो एक ऊपर किसकी जो नंबर है आप अगर ध्यान से देखेंगे तो यहां से लेके यहां तक पूरे 10 लाइनें बनती है। तो ये आ गया हमारा 6। ये थे हमारे पिग। सो ये लीजिए हमारा bar graph जो है रेडी है। यहां पे आप लिख सकते हो एनिमल्स नेम, यहां पे आप लिख सकते हो नंबर ऑफ एनिमल, ठीक है, नंबर ऑफ एनिमल्स।
हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो pie chart से रिलेटेड है और हमें इसे रीड करना है और जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनका आंसर हमें करना है। Analyse the pie chart and use the data to answer the question. ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो वनीला है वो 16 स्टूडेंट्स, ये एक सर्वे था जिसमें बच्चों को आइसक्रीम दी गई थी और यहाँ पे वो डाटा दिया गया कि कितने बच्चों को कौन सा फ्लेवर पसंद आया। ये क्वेश्चन कंप्लीट यहाँ पे इसलिए नहीं है क्योंकि स्पेस कम था, बट मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। ब्लूबेरी 8 बच्चों को पसंद आई, चॉकलेट 11, मिंट चॉकलेट चिप्स 9 को और वनीला 16 को पसंद आई है। Which ice cream is the most popular among the student? So vanilla जो है वो सबसे ज्यादा पसंद आई है, ठीक है, क्योंकि वो 16 स्टूडेंट ने पसंद की है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे वनीला। ठीक है, next, how many student participated in the survey? So कैसे पता चलेगा, सबको ऐड कर दीजिए। 16 and 6 22, 8 30 and 20 50 students. ठीक है, next, how many student like strawberry? Strawberry कितने बच्चों, अ, स्टूडेंट्स को पसंद आई थी? 6। Which is the least favourite ice cream? So सबसे कम जो पसंद आई थी हमारी वो थी, वो भी स्ट्रॉबेरी थी, तो यहाँ पे आप स्ट्रॉबेरी लिख दीजिए, स्ट्रॉबेरी। ओके, थर्ड जो क्वेश्चन है वो भी हमारा bar graph से रिलेटेड है जिसे हमें ड्रॉ करना है, और इस वाले क्वेश्चन को मैं आपको ड्रॉ करके दिखाऊँगी इस पेज पे। ठीक है, हो सकता है आपको अगर, अ, ग्राफ पेपर ना मिले तो आपको इस पे भी ड्रॉ करना आना चाहिए ना, राइट। सो देखिए यहाँ पे कलर्स दिए हुए हैं, यहाँ पे नंबर ऑफ चिल्ड्रन दिए हुए हैं कि जैसे रेड कलर 9 बच्चे को पसंद है, 9 चिल्ड्रंस को, ब्लू 13 चिल्ड्रन को पसंद है, ब्लैक 20, येलो 14 एंड ग्रे 15। सो चलिए पेपर पे सीखते हैं bar graph कैसे ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले हम ड्रॉ कर लेंगे X axis and Y axis. ठीक है, अब यहाँ पे हम इस तरीके से ड्रॉ करेंगे 1 1 सेंटीमीटर, ज्यादा की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हमेशा नंबर्स आते हैं और आप जीरो से शुरू करिएगा। ठीक है, इस तरीके से आप इजीली ड्रॉ कर पाएँगे। ये 1 2, सो यहाँ पे 0 है, यहाँ पे मैं 2 2 का लूँगी, 2 4 6 8 10 12 14, uh, 16 18 एंड 20। ठीक है, सो सबसे पहले रेड कलर, रेड कितनों को पसंद है? 9 को, तो 9 हमारा कहाँ पे होगा? 8 और 10 के बीच में, इनके बिल्कुल मिड पे, तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा नाइन, ठीक है? और ये हो जाएगा हमारा रेड कलर। नेक्स्ट है हमारा ब्लू, जो कि थर्टीन है तो थर्टीन कहाँ पे होगा? ट्वेल्व और इसके बीच में थर्टीन। उसके बाद ब्लैक ट्वेंटी को पसंद है तो ट्वेंटी हमारा यहाँ पे होगा। यहाँ पे आप इस तरीके से बार ड्रॉ कर सकते हैं ट्वेंटी, और नीचे हम लिख देंगे ब्लैक, ये ब्लू। उसके बाद हमारा येलो, येलो जो है फोर्टीन को पसंद है तो फोर्टीन हमारा यहाँ पे है। और लास्ट हमारा ग्रे जो कि फिफ्टीन को पसंद है तो फिफ्टीन हमारा कहाँ पे होगा? फोर्टीन और सिक्सटीन के बीच में, बिल्कुल इनके एग्जैक्ट बीच में, ठीक है, फिफ्टीन। ये हो गया हमारा ग्रे कलर। सो इस तरीके से हम अपने पेपर पे भी ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पे आप लिख सकते हो नंबर ऑफ स्टूडेंट, यहाँ पे आप लिख सकते हो कलर्स नेम। सो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Till then bye bye, stay safe, stay healthy.